हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका 10 Dumdaar Roj Bole Jane Wale angrejikesebole की सीरीज के सिक्स्थ पार्ट में। गाइज, इस सीरीज में हम बहुत ही काम के 10 Daily Use English Sentences सीखते हैं और उनकी प्रैक्टिस करते हैं बहुत ही कम समय में। बाय द वे गाइज, क्या आपको पता है कि तुमसे ना हो पाएगा, इसको हम इंग्लिश में कैसे बोलते हैं? तो गाइज, इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं you will not be able to do. You will not be able to do. तुमसे ना हो पाएगा। You will not be able to do. Second sentence for today is मुझे कम दिखाई देता है। मेरी आंखें कमजोर हैं ना, इसलिए मुझे कम दिखाई देता है। I am short of sight. I am short of sight. मुझे कम दिखाई देता है। I am short of sight. Third sentence is वक्त पर किसका जोर है, या फिर कुछ लोग इसको ऐसे भी बोलते हैं, वक्त पर किसका बस चलता है। इसको इंग्लिश में बोलेंगे who rules on time. Who rules on time. वक्त पर किसका जोर है? Who rules on time. Next sentence is वो तो घोड़े बेचकर सो रहा है, मतलब बहुत गहरी नींद में सो रहा है। गाइज, इसको इंग्लिश में बोलेंगे he is having a sound sleep. He is having a sound sleep. Sound sleep मतलब घोड़े बेचकर सोना, बहुत गहरी नींद में सोना। नेक्स्ट सेंटेंस इज इस बार तुम्हारे बहाने नहीं चलेंगे। Your excuses will not do this time. Your excuses will not do this time. Next sentence is वो तो हीरोइन बनी फिरती है। इसको इंग्लिश में बोलेंगे she poses to be a heroine. मतलब वो तो हीरोइन बनी फिरती है, बिल्कुल हीरोइन की तरह घूमती है। She poses to be a heroine. Next sentence is इससे तुम्हारा क्या लेना देना, या फिर इससे तुम्हारा क्या मतलब। How does it concern you. How does it concern you. Next sentence is वो तुम्हारी क्या लगती है। What is she to you. What is she to you. वो तुम्हारी क्या लगती है, क्या है वो तुम्हारे लिए। What is she to you. Next sentence is चिंता मत करो, मैं अपना वादा जरूर निभाऊंगा। Don't worry, I will definitely keep my promise. Don't worry, I will definitely keep my promise. Keep the promise मतलब वादा निभाना। Last sentence of the day is मैं अपने वादे से नहीं मुकरता। इसको इंग्लिश में बोलने के दो तरीके हैं। First one is I don't go back on my promise. मैं अपने वादे से नहीं पलटता, मैं अपने वादे पर वापस नहीं जाता। I don't go back on my promise. And second one is I don't weasel out. I don't weasel out. So guys, that's all for today. I hope आपके लिए सारे सेंटेंसेस बहुत यूजफुल रहेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए जुड़े हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अब हम मिलते हैं जल्दी ही एक नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।